हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास टेंथ का हिंदी का revision test और यहाँ पे आज हम आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कराने वाले हैं पूरे क्वेश्चन के। तो चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो यहाँ पर फर्स्ट है आपका सूर्य सागर का सबसे चर्चित प्रसंग है। तो यहाँ पे इसका आंसर है फर्स्ट भ्रमर गीत। इसके बाद है आपका सेकंड क्वेश्चन, परंपरा बनाम आधुनिकता पाठ के लेखक हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर है गा हजारी प्रसाद द्विवेदी। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्ड, नर्मदा का उद्गम स्थल है। अब यहाँ पे आपको नर्मदा का उद्गम स्थल बताना है, तो यहाँ पे इसका आंसर है गा अमरकंटक। इसके बाद है हमारा फोर्थ क्वेश्चन, देवकी पुत्र में समास है। अब यहाँ पे आपको देवकी पुत्र में समास बताना है, तो इसका आंसर है गा सॉरी का तत्पुरुष समास। अब इसके बाद है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन, अद्भुत रस का स्थायी भाव है। अब यहाँ पे आपको अद्भुत रस का स्थायी भाव बताना है, तो इसका आंसर है खा गा खा विस्मय। और इसके बाद है हमारा प्रश्न सेकंड कि यहाँ पे फिल इन दी ब्लैंक्स है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पर फर्स्ट है आपका चतुर्चित्रे कूर पंक्ति कवि द्वारा लिखित है, तो यहाँ पे इसका आंसर है बिहारी। इसके बाद है हमारा क्वेश्चन सेकंड, आधुनिकता डैश का विरोध करती है, तो यहाँ पे इसका आंसर है संप्रदाय। अब इसके बाद है हमारा थर्ड क्वेश्चन, सुश्रुत संहिता में शल्यंत्रों की संख्या बताई गई है। अब इसका आंसर है हमारा वन ज़ीरो वन, एक सौ एक। अब इसके बाद है हमारा क्वेश्चन फोर्थ, अर्थ के आधार पर वाक्य के डैश भेद हैं। तो यहाँ पे अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद हैं। अब इसके बाद है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन, जिसके प्रति स्थायी भाव उत्पन्न हो वह डैश कहलाता है, तो इसका आंसर है उद्दीपन। अब इसके बाद है हमारा प्रश्न थर्ड, जिसमें आपको एक वाक्य में उत्तर देना है। तो यहाँ पे सबसे पहला फर्स्ट क्वेश्चन है, साधु से क्या नहीं पूछना चाहिए? तो साधु से उसका ज्ञान पूछना चाहिए, जाति नहीं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा साधु से उसकी जाति नहीं पूछना चाहिए। अब इसके बाद है हमारा क्वेश्चन सेकंड, पंजाब केसरी के नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? तो यहाँ पे इसका आंसर है लाला लाजपत राय। और इसके बाद है हमारा क्वेश्चन थर्ड, शल्य चिकित्सा की प्रवर्तक कौन है? तो यहाँ पे है सुश्रुत। और इसके बाद है हमारा क्वेश्चन फोर्थ, उपासना करने वाला क्या कहलाता है? तो यहाँ पे उपासना करने वाला उपासक कहलाता है। इसके बाद है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन, रस के कितने अंग होते हैं? तो यहाँ पे रंग रस के चार अंग होते हैं। अब इसके बाद है सही जोड़ी बनाकर लिखिए। तो यहाँ पे फर्स्ट है आपकी विनायक पत्रिका। अब इसका आंसर है विनायक पत्रिका तुलसीदास मीन्स खा। अब इसके बाद है सेकंड गेहूं और गुलाब, गेहूं और गुलाब राम वृक्ष बेनीपुरी। अब इसके बाद है थर्ड लोक संस्कृति की स्मृति रेखा नर्मदा, इसका है यात्रा वृत्तांत। इसके बाद है फोर्थ करुण रस, तो करुण रस आप देख सकते हैं इसका है शोक। अब इसके बाद है वक्रोक्ति, तो इसका आंसर है फिफ्थ का अलंकार। तो यहाँ तक के क्वेश्चन के सॉल्यूशन आपको मिल चुके हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो आपके क्वेश्चन है इनके सॉल्यूशन हम नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड करा देंगे। तो आई होप वीडियो सभी को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन जो होती है वो।